नमस्कार, मैं अभिनय आप सबका abhinay maths पे स्वागत करता हूं। और आपने देखा होगा कि एक सवाल जो कि 2018 सीजीएल प्री में भी आया था, 2019 में भी आया और अभी 2020 में भी एक वैसा सवाल आया जहां पे अल्टरनेटिव का टाइम एंड वर्क का सवाल है। मुझे नहीं पता आप इस सवाल को किस तरीके से करते हो, बट मैं कहूँगा आपको कि जो मैं अप्रोच बता रहा हूँ वो बेस्ट अप्रोच है इस तरीके के सवालों को करने की। आप देख सकते हैं पहले भी ऐसा सवाल आया हुआ है। तो एक सवाल बहुत प्यारा सा 2020 सीजीएल में पूछा हुआ मैं आपके सामने लेकर आया हूँ। सवाल ये है, एक बार देख लीजिए, सवाल पढ़ लीजिए, फिर मैं अप्रोच बताता हूँ कि ऐसे सवाल को किस तरीके से करना चाहिए, क्या बेहतरीन अप्रोच है। सवाल ये है कि A and B work on alternative day, B start the work in the total work is completed in eleven one by three days. उस सवाल में जो 2018 में आया था उसमें भी इलेवन वन बाई थ्री था, बस आगे का डेटा अलग था। A can do the whole work in 24 days, then in how many days B can seven by nine part of the work. तो कैसे इस सवाल को करें? देखिए, अल्टरनेट काम कर रहा है, मेरी बात समझिएगा ध्यान से, अल्टरनेट काम कर रहा है यानी एक दिन ए काम कर रहा है, एक दिन बी काम कर रहा है। ठीक है, आप देखेंगे कि 11 से ही 1/3 दिन लगे और बी ने शुरुआत की है, तो हम क्या करते हैं, इसको नज़दीक एक इंटीजर ले लेते हैं। 11 से 1/3 के नज़दीक 12 और 12 का आधा यानी 6, 6 दिन पूरे मिलेंगे बी को काम करने के लिए। आप वैसे भी कर सकते हैं, कई लोग इसको 5 5 बांटेंगे, फिर बी का नंबर आएगा, फिर बी को 6 देंगे, उससे अच्छा है कि हमें ये डायरेक्ट आना चाहिए कि भाई ये 6 दिन इसको काम करने के लिए मिलेंगे, इसको ज़्यादा मिलेगा टाइम क्योंकि इसने शुरुआत की है। और बचा हुआ 5 सही 1/3, 5 सही 1/3 यानी इसको हम क्या कह सकते हैं, 16/3 दिन काम कौन करेगा, ए करेगा। ए 16/3 दिन काम करेगा। अच्छा, आप मुझे एक बात बताइए कि ऐसे सवाल में देखिए, अब हम एलसीएम या कुछ और नहीं लेंगे, हम देखेंगे कि यार ए जो है पूरे काम को 24 दिनों में कर सकता है। अगर ए पूरे काम को 24 दिनों में कर सकता है तो आपको मालूम होना चाहिए कि ए का एक दिन का काम क्या होगा, वन डे वर्क। ए का वन डे वर्क क्या होगा, आप बोलेंगे ए का वन डे वर्क 1/24। ये आपने पढ़ा होगा, उल्टा हो जाता है, फ्रैक्शन वाले मेथड से बता रहा हूं कि ए का एक दिन का काम कितना होगा, 1/24। तो मैंने बस यही देखा कि ये 16/3 दिन में कितना काम करेगा, तो आपने कहा 16/3 इंटू 1/24, आठ दूनी सोलह, आठ तिया चौबीस, पता चला 2/9 काम करेगा। यानी हमें ये पता लग गया कि 2/9 काम कर रहा है। ए ने अपने हिस्से में कितना काम किया है, 2/9 में 2 काम ए ने किया है, तो बचा हुआ 9 में 7 काम यानी 7/9 किसने किया है, बी ने किया है। और आप देखो सवाल में भी ये दिया हुआ था कि 7/9 काम कितने दिन में करेगा, तो 7/9 काम 6 दिन में करेगा।
अगर यहीं पे हो जाता, कुछ और दिया होता, मान लेते हैं साढ़े तीन बाई नौ दिया होता है, कुछ और दिया होता तो भी हम यहाँ से निकाल सकते थे, बट वो पूछने वाला इसी इंटेंशन और इसी मेथड के साथ पूछना चाह रहा है आपसे, ताकि डायरेक्ट आपको दो बटा नौ के बाद सीधे आप पता लगा सकें कि सात बटा नौ का छः दिन में होगा। तो बताइए सवाल में कैसा मजा आया। और अभी ग्यारह बज रहे हैं, अभी जस्ट आधा घंटे बाद साढ़े ग्यारह बजे जो हमारी क्लास चल रही थी एस आई सी आई का फ्री कोर्स जो चल रहा था अनअकैडमी Special Class में, वो आज क्लास साढ़े नौ बजे नहीं हुई, तो अभी साढ़े ग्यारह बजे है। थर्ड पार्ट है एस आई का, जिसके अंदर हम अच्छे लेवल के सवाल करेंगे। पहला इजी पार्ट वन था, दूसरा मॉडरेट पार्ट टू था और तीसरा little bit hard part three है। ठीक है, तो अभी साढ़े ग्यारह बजे ये क्लास है, तो मिलते हैं साढ़े ग्यारह बजे। और बाकी आपको शाम को भी और QOD COD मिलते रहेंगे। तो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। बहुत जल्दी मेंस का फ्री बैच भी यूट्यूब पे आएगा और 25 August से अनअकैडमी प्लस पे तो आ ही रहा है सुबह 10 से 12। ठीक है, मैं आपको अनाउंस कर दूंगा क्या क्या डेट्स हैं उनकी। Thank you very much.